दर्शको आज मैं आपको लेकर आया हूँ दिल्ली की जामा मस्जद में जे इसका एंट्री गेट है आगे जाके इसकी रोचिक बात ही बताऊंगा आओ चलते हैं देखते हैं ये बुर्ज आपको साफ तोर पर बहतरी ने बुर्ज ना जरा जाएंगे आओ आगे चलते हैं देखते हैं दर्शको आप देख सकते हैं ये रात का व्यू है जामा मस्जद का दिल्ली में दिल्ली वाली जामा मस्जद जो परानी दिल्ली में बनी हुई है 1744 में बनी होई थी ये मस्जद शाह जहां ने बनवाई थी और शाह जहां को अंजीनियर बादशा बोला जाता है ये देखिए पाक पवित्र मस्जद आप देख सकते हैं कमाल का व्यू आपको नज़र आएगा शाह जहां ने ताज महल दो तो ये बड़ी मनारे इसके पीछे भी मनारे होंगी तो आपको अंदर क्या व्यू भी मैं आपको दिखा दूँ ये रेड सैंड स्टोन लाल पत्थर की बनी हुई है ये शाह जहां के शाशनकाल में शाह जहां ने बहुत सारी इमारतों का निर्मान किया जिसमें से सबसे ज़्यादा जामा मस्जद का जिकर आता है और ताज महल का जिकर आता है क्योंकि वो कला को प्यार करने वाले थे और आखर मैं बता दूँ के शाह जहां जहांगियार के बेटे थे और शाजहां के बेटे औरंग जेब थे ये देखिए आप आ चुकें अंदर की तरफ जहां हमारे मुसलमान भाई नमाज अदा करते हैं ये अंदर का दृष्ष आपको दखाई देखा किस तरीके की बनी हुई मस्जद है ये कमाल संगमरमर और लाल पत्थर की बनी हुई मस्जद है ये मतलब काफी अभी ट्रैफिक वाला काफी एरिया हो चुक है काफी मुश्कल से आना पड़ता है यहां पर उस तरफ से हमने एंट्री की थी देख सकते हो साब तोर पर ये देखिए इस तरीके का धान चाहे इस तरीके का जो आपको संग मरमर भरा हुआ लाल पत्थर में नज़र आ जाएगा साब तोर पर तो इस तरह मैं आपको और भी चीज़ दखा दूँ वहां वज्जू करने के लिए कुंड था मतलब कि नमाज अदा करने से पहले यहां पर हाथ मूँ दोया जाता है मतलब अपने आपको साफ किया जाता है यह रात का दृश्य दखा रहा हूँ अभी किसी वक्त मैं आपको अब दिन में आया तो दिन का दृश्य भी दखाऊंगा तो आप थोड़ा सा हंदेरा और आवाज को परदाश्ट करना कोई शोर शरबा काफी होता है यह वयू करने के लिए जैसे वो भाई वजू के लिए हाथ में ढो रहा है तो इस तरीके से यह कुन पानी का बना हुआ है और यह है पाक पवित्र मस्जद जमा मस्जद आप साब तो अपर अपर देख सकते हैं कमाल यार कमाल और शाज जहां को बता दूँ के उनको उनका आखरी वक्त आगरा वाले लाल किला में गुजरा था वहां उन्हें आठ साल सकैद काटी थी उस किले में मुसमन बर्ज में और वहां से ताजमल देखते हुए ही इस संसार से वो अलविदा हुए थे यह जमा मस्जद दि दिली में कभी आप भी आओ तो देख सकते हो सो अगली बार और नया विशा लेकर मिलते हैं महर बानी धन्यवाद